Hello everyone, welcome to learning science. आज हमारा टॉपिक है the wave equation in one dimension. तो हम देखेंगे कि जो वेव इक्वेशन होता है one dimension में, तो सबसे पहले हम दो एक्सिस को कंसिडर करेंगे, एक्स और वाई, और उस पर हमारा जो है वेव है, ये एक स्ट्रिंग है जिसको हमने ऊपर की तरफ खींचा है, ठीक है, एक रस्सी है, उसका हम एक हिस्सा कंसिडर करेंगे पी क्यू को। अब पी का जो कोऑर्डिनेट है एक्स एक्सिस पर वो है एक्स और क्यू का कोऑर्डिनेट एक्स एक्सिस पर x plus D x है। तो इससे हमें पता चलता है कि इन दोनों के बीच में डिस्टेंस डी एक्स होगा। उसी तरीके से P का कोऑर्डिनेट y axis पर y होगा और Q का कोऑर्डिनेट y axis पर y plus D Y होगा। तो इन दोनों के बीच में डिस्टेंस dy है, इसलिए ऊपर y plus D Y आया है। फिर उसके बाद हम इस हिस्से पे जो है टेंशन अप्लाई करेंगे, टेंशन वाला फोर्स, ठीक है, ऐसे खींचेंगे बाहर की तरफ। जब भी कभी हम कोई फोर्स अप्लाई करते हैं तो उस फोर्स को हम रिजॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, उस फोर्स को हम दो हिस्से में डिवाइड कर सकते हैं, जिसका एक हिस्सा अलोंग एक्स एक्सिस होगा, दूसरा जो है वाई एक्सिस के अलोंग होगा। अब ये जो टेंशन T है वो एक्स एक्सिस के साथ angle theta plus D theta बनाता है। तो जहां पर एंगल है, जिस एक्सिस पर T angle बना रहा है वो होगा T cos theta plus D theta वाला पार्ट, और जहां पर एंगल नहीं है वहां पर साइन वाला पार्ट होता है, तो T sine theta plus D theta आएगा। इस टेंशन T को भी हम दो कंपोनेंट्स में रिजॉल्व कर सकते हैं। तो जहां पर एंगल बना है वहां पर T cos theta होगा, और जो परपेंडिकुलर y axis पर हमारा लाइन है, कंपोनेंट है T का, वो होगा T sin theta. Cross के जो ऑपोजिट साइड के एंगल है वो सेम होता है, तो यहाँ पर भी एंगल थीटा आएगा। सपोज किया, सबसे पहले हमने माना कि हमारे पास एक स्ट्रिंग है जो कि ए बी है, और इस स्ट्रिंग का लीनियर डेंसिटी जो है वो है म्यू। तो लीनियर डेंसिटी का मतलब होता है मास अपॉन लेंथ, ठीक है, इसलिए लीनियर है ना। हमने क्या किया, इस स्ट्रिंग को प्लक किया, ऊपर की तरफ खींचा, ठीक है, तो इस स्ट्रिंग का शेप जो है वो कुछ ऐसा बन जाएगा, और पहले वो इस लाइन पर प्रेजेंट होगी हमारा ए बी स्ट्रिंग, एंड जब हम उसको छोड़ देंगे तो वो अपने ओरिजिनल पोजीशन पर आएगा और थोड़ा सा वाइब्रेट करेगा। अब ये अप एंड डाउन क्यों मूव कर रहा है, ये जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट है ना 90 डिग्री बना रहा है स्ट्रिंग के साथ, उसके वजह से अप एंड डाउन मूव कर रहा है T sine theta plus D theta और T sine theta के वजह से। फिर ये जो है एक कर्व पोर्शन है, यहाँ पर जो ढलान होगी, स्लोप स्टीपनेस जिसे हम कहते हैं, स्टीपनेस को ग्रेडियंट रिप्रेजेंट करता है D Y upon D X करके हम लिखते हैं ग्रेडियंट को, वो जो है क्या होगा, इस कर्व पर हम मानेंगे कि बहुत ही कम है। उसके कम होने की वजह से ये जो चेंज है वो कम होने की वजह से टेंशन जो है हर पॉइंट पर सेम होगा। इसलिए यहाँ पर पॉइंट P पर भी tension T है, Q पर भी tension T है, क्योंकि उसका जो चेंज है, ग्रेडियंट है, वो बहुत ही कम है। फिर उसके बाद यहाँ पर हमने ये भी देखा कि ये जो डिस्प्लेस पोजीशन पे गया उस डिस्टेंस को हम x consider करते हैं ओरिजिनल पोजीशन से, उससे डायरेक्टली proportional है हमारा रिस्टोरिंग फोर्स जो इसको वापस ला रहा है। एंड जब फोर्स डिस्प्लेसमेंट से डायरेक्टली proportional है उसका मतलब होता है सिंपल हार्मोनिक मोशन। तो यहाँ पर सिंपल हार्मोनिक मोशन हो रहा है। सबसे पहले हम P और Q के कोऑर्डिनेट्स लिखेंगे। P का कोऑर्डिनेट है x y, Q का कोऑर्डिनेट है x plus d x comma y plus d y। ये पोजीशन बता रहा है, ठीक है, x axis पर कहाँ प्रेजेंट है, y axis पर किस पॉइंट पर प्रेजेंट है वो बता रहा है। अब ये जो PQ वाला हिस्सा है उस पर हम फोर्स देखेंगे, ठीक है, tension T देखेंगे। तो ये जो tension T है P वाले हिस्से पर, वो जो है हमारे x axis के साथ एंगल थीटा बना रहा है नेगेटिव x axis के साथ। और ये जो टेंशन हमारा T है कौन से वाले हिस्से पर, Q वाले हिस्से पर जो हमारा tension T है वो हमारे x axis के साथ angle theta plus d theta बना रहा है पॉजिटिव x axis के साथ। इस वाले पोर्शन को मैं फिर से दोबारा ड्रॉ करूंगी क्योंकि इस वाले पोर्शन को हम सॉल्व करेंगे। तो ये हमारा आर्क है, इसका हिस्सा है जिसका लेंथ है ds, PQ वाला हिस्सा, ये है dy और ये है dx, ठीक है, डिस्टेंस dy और dx आ रहा है, हम फिगर में देख सकते हैं। अब ये जो ds है वो नियरली इक्वल है हाइपोटेनस के, तो ds के जगह पर हम हाइपोटेनस को कंसिडर कर सकते हैं। और हमें ये पता है कि जो हाइपोटेनस का स्क्वायर है वो परपेंडिकुलर और बेस के स्क्वायर के सम के प्लस के बराबर आता है। एंड जब हम स्क्वायर का साइड चेंज करेंगे तो वो अंडर रूट बन जाएगा। अंडर रूट को raise to power one upon two करके हम लिख सकते हैं। अब यहाँ पर हम dx से उसको इंटू और डिवाइड दोनों कर सकते हैं, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, यही टर्म वापस आएगा। ओके, तो ऐसा हम कर सकते हैं। नाउ ये जो डिवाइड में dx है उसको हम dx का square whole power one upon two करके लिख सकते हैं, क्योंकि स्क्वायर और पावर वन अपॉन टू का इंटू होगा, यानी कि टू और टू कैंसिल, ठीक है, स्क्वायर और अंडर रूट कैंसिल हो जाता है तो dx हमें वापस मिलेगा। और यहाँ पर अंडर रूट है तो उसको हम ब्रैकेट के अंदर भी लिख सकते हैं, तो dx square को हम ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे और ये सारे टर्म्स का अंडर रूट होगा, इन सारे टर्म्स का अंडर रूट होगा, फिर हम dx लिखेंगे। फिर जो ब्रैकेट के अंदर टर्म्स है उसको हम अलग से डिवाइड कर सकते हैं, जब प्लस माइनस हो तो dx square upon dx square one आएगा, फिर plus dy square upon dx square हम लिखेंगे, पावर में वन अपॉन टू होगा into dx। For very small amplitude of oscillation D Y is negligible. जब ऑसिलेशन का एम्पलीट्यूड जो है, एम्पलीट्यूड हम इस वाले चीज को कहते हैं, ठीक है, maximum displacement from original position को हम एम्पलीट्यूड कहते हैं, यानी कि ये वाला पोर्शन अगर बहुत ही छोटा हुआ तो dy जो है वो जीरो के बराबर होगा, नेग्लिजिबल होगा। तो ये जो एम्पलीट्यूड है अगर वो स्मॉल है तो dy जो है वो नेग्लिजिबल होगा, ये स्मॉल मैंने ड्रॉ किया है तो dy इसका हिस्सा है ना छोटा सा, वो जो है वो नेग्लिजिबल आएगा, जीरो के बराबर आएगा। तो यहाँ पर नीचे नहीं ऊपर जो इक्वेशन है वहां हम जीरो पुट करेंगे तो हमें पता चल रहा है d square is equal to d x square बचेगा। क्या बचेगा? D square is equal to d x square बचेगा। या यहाँ पर जीरो डिवाइडेड बाय समथिंग आता है which is is equal to zero, one plus zero one होगा, वन का अंडर रूट वन होगा, वन इंटू डी एक्स जो है वो डी एक्स होगा, तो डी एस जो है हमारा डी एक्स के बराबर आएगा। फिर उसके बाद जो एलिमेंट पी क्यू है ये वाला हिस्सा, उसका मास कितना होगा? मास जो है वो बराबर आता है लीनियर डेंसिटी इंटू लेंथ के, क्योंकि लीनियर डेंसिटी जो है वो मास अपॉन लेंथ के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पर सही लिखना है। नाउ हम जो है पॉइंट पी पर फोर्स निकालेंगे, तो पॉइंट पी पर टी वाला फोर्स लग रहा है, अगर हम कंपोनेंट फॉर्म में लिखे तो T sine theta plus T cos theta वाला फोर्स लग रहा है। एंड अगर हम डायरेक्शन को भी कंसिडर करें, क्योंकि यहाँ पर वेक्टर दिया है, तो कोस थीटा हमारे नेगेटिव एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में है जो कि माइनस आई केप है, और जो साइन थीटा वाला पोर्शन है, कंपोनेंट है, वो हमारे पॉजिटिव, सॉरी, वो हमारे नेगेटिव वाई एक्सिस के डायरेक्शन में है, जिसको हम माइनस जे केप से रिप्रेजेंट करते हैं। तो एफ पी जो है वो हमारा बराबर आएगा T cos theta negative of i cap plus T sine theta negative of j cap के, minus T cos theta i cap minus T sine theta j cap आएगा। ये हमारा एंड पी पे फोर्स है। नाउ हम एंड क्यू पे फोर्स निकालेंगे, ठीक है। तो एफ सबस्क्रिप्ट क्यू और वेक्टर भी लिखेंगे तो यहाँ पर फोर्स के साथ हमें डायरेक्शन भी लिखना होगा। अब ये जो फोर्स है उसके दो कंपोनेंट्स है, एक एक्स एक्सिस पर, दूसरा वाई एक्सिस पर, और X axis positive X axis है हमारा, जिसको हम आई केप के साथ रिप्रेजेंट करेंगे जिसके डायरेक्शन को, और Y axis positive Y axis है। तो आएगा T cos theta plus d theta i cap क्योंकि एक्स एक्सिस में है, plus T sine theta plus d theta j cap क्योंकि वो वाई एक्सिस में है। नेट फोर्स, टोटल फोर्स हमारे एलिमेंट पी क्यू पे वो बराबर होगा F is equal to F P plus F Q. P पे जो फोर्स लग रहा है, क्यू पे जो फोर्स लग रहा है, उन दोनों का सम। एफ पी का वैल्यू हमने पहले निकाला था, उसको लिखेंगे negative of T cos theta i cap minus negative of T sine theta j cap. फिर एफ क्यू का भी वैल्यू लिखेंगे plus T cos theta plus d theta i cap plus T sine theta plus d theta j cap. I cap यहाँ पर दोनों टर्म्स में प्रेजेंट है तो उसको हम कॉमन बाहर निकाल सकते हैं, तो ब्रैकेट के अंदर बचेगा T cos theta plus d theta, plus वाले टर्म को हम पहले लिखेंगे, फिर minus T cos theta आई केप को हमने कॉमन बाहर निकाला है। यहाँ पर जो साइन वाले टर्म्स है वहाँ पर जे के प्रेजेंट है तो उसको कॉमन बाहर निकालेंगे। सबसे पहले प्लस वाला टर्म हम लिखेंगे T sine theta plus d theta minus T sine theta और जे केप को हमने कॉमन बाहर निकाला है। अब ये जो आई केप है वो एक्स एक्सिस का डायरेक्शन बताता है, जे केप जो है वो वाई एक्सिस का डायरेक्शन बताता है, तो उसके जो आगे टर्म है वो फोर्स होंगे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पर रिस्पेक्टिवली। तो जो एक्स एक्सिस पर फोर्स है वो होगा T cos theta plus d theta minus T cos theta, और जो वाई एक्सिस पे फोर्स अप्लाई हो रही है वो होगा T sine theta plus d theta minus T sine theta के। ये हम फिगर में भी देख सकते हैं। We are considering vertical oscillation, हम वर्टिकल ऑसिलेशन को कंसिडर कर रहे हैं यहाँ पर, यानी कि अप एंड डाउन मूवमेंट को। तो एक्स एक्सिस में जो मूवमेंट हो रहा है, जो फोर्स अप्लाई हो रहा है, उसको हमें कंसिडर नहीं करना। तो वाई एक्सिस पे जो फोर्स लग रहा है उसे हमें कंसिडर करना है। तो एफ वाई जो है वो बराबर आएगा T sine theta plus d theta minus sine theta. फिर उसके बाद we know that, हमें पता है फोर्स जो है वो मास इनटू एक्सेलरेशन के बराबर आता है, और मास जो है वो हमने ऊपर निकाला था एलिमेंट पी क्यू का मास। एलिमेंट पी क्यू का मास जो है लीनियर डेंसिटी वाले फॉर्मूला से हमें निकालना है। लीनियर डेंसिटी इस एलिमेंट का म्यू है, जो लीनियर डेंसिटी है वो मास अपॉन लेंथ के बराबर आता है, तो मास जो है वो म्यू इंटू एल के बराबर आएगा, और एल हमारा डी एक्स है, यहाँ पर लेंथ हमारे छोटे से एलिमेंट का वो डी एस है, और डी एस हमारा डी एक्स के बराबर आता है, तो म्यू डी एस के बराबर आएगा which is is equal to mu d x. तो मास जो है वो हमारा बराबर आएगा म्यू डी एक्स के। तो एम के जगह पर हम म्यू डी एक्स लिखेंगे, और एक्सेलरेशन जो है वो वेलोसिटी अपॉन टाइम होता है, लेकिन हमें एक दूसरा भी फॉर्मूला पता है कि जो एक्सेलरेशन है displacement के डबल डिफरेंशिएशन के बराबर आता है with respect to time. Mass के जगह पर उसका वैल्यू लिखेंगे, एक्सेलरेशन के जगह पर उसका वैल्यू लिखेंगे, और यहाँ पर प्लस नहीं इनटू आएगा। फोर्स है वो हमारा T sine theta plus d theta negative of sine theta के बराबर है, तो फोर्स के जगह पर वो वाला वैल्यू हम लिखेंगे। फिर आएगा mu d x del square y upon del t square. Theta वाला एंगल हमारा बहुत ही छोटा है तो साइन थीटा जो है वो टेन थीटा के बराबर आएगा, तो हमें ये वाला इक्वेशन मिलेगा साइन थीटा के जगह पर टेन थीटा को यूज करने के बाद। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, हमें पता है कि जो टेन थीटा है वो स्लोप के बराबर होता है, d y upon d x के बराबर होता है। स्लोप जो है वाई अपॉन एक्स है, ठीक है, तो d y upon d x के बराबर होगा टेन थीटा। तो यहाँ पर हम tan theta plus d theta के जगह पर d y upon d x लिख सकते हैं, और यहाँ पर सबस्क्रिप्ट में हम एक्स प्लस डी एक्स लिखेंगे क्योंकि थीटा प्लस डी थीटा जो है x plus d x वाले कोऑर्डिनेट के पोजीशन पर प्रेजेंट है। और उसी तरीके से जो टेन थीटा है वो d y upon d x के बराबर आएगा, स्लोप के बराबर आएगा। हमारे थीटा जो है तब कहाँ पर प्रेजेंट था, एक्स एक्सिस पर, एक्स पर प्रेजेंट था, तो सबस्क्रिप्ट पर हम एक्स लिखेंगे। ऊपर जो टेन वाले वैल्यूज है वहां पर पुट करना है tan theta plus d theta के जगह पर del y upon del x, x plus d x हमें पुट करना है और टेन थीटा के जगह पर del y upon del x, x हमें पुट करना है, तो हमें मिलेगा ये वाला इक्वेशन। अब d y upon d x minus d y upon d x है तो d y upon d x में ही हमें आंसर मिलेगा, ठीक है। एंड जब बीच में नेगेटिव साइन आता है तो वो चेंज रिप्रेजेंट करता है, जैसे कि डेल्टा टी जो है T two minus T one होता है, तो यहाँ पर डेल्टा या डी जो है चेंज को रिप्रेजेंट करता है, तो d d y upon d x मिलेगा। एक चेंज वैल्यू देगा, अलग वैल्यू देगा, लेकिन वाई एक्सिस ऊपर और एक्स एक्सिस नीचे होगी। फिर उसके बाद हम डी एक्स के साथ मल्टीप्लाई और डिवाइड दोनों करेंगे लेफ्ट हैंड साइड वाले टर्म को। ऐसा हम कर सकते हैं, डी एक्स और डी एक्स कैंसिल हो जाएगा, वही टर्म वापस आएगा। Now d into d del square upon y होगा और d x into d x del x का स्क्वायर होगा या डी एक्स का स्क्वायर होगा, सेम है, और बाकी सारे टर्म सेम होंगे। यहाँ पर डेल टी स्क्वायर है तो ध्यान से लिखना है, अदरवाइज लास्ट पे प्रॉब्लम होगी। डी एक्स और डी एक्स जो है यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, तो जो टर्म्स बचते हैं उसको हमें लिखना है del square y upon del x square जो है वो हमारा बराबर आएगा mu upon T del square y upon del t square के। टी का हमने साइड चेंज किया है तो वो डिवाइड में आएगा। ना हम म्यू अपॉन टी का वैल्यू निकालते हैं। ये जो टी है वो एक फोर्स है, टेंशन वाला फोर्स, और म्यू जो है वो डेंसिटी है, लीनियर डेंसिटी। अब म्यू की जगह पर हम डेंसिटी लिखेंगे। डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, मास डिवाइडेड बाय वॉल्यूम होता है। ये लीनियर है तो लेंथ आएगा वॉल्यूम के जगह पर। और ये जो टेंशन है वो एक फोर्स है, फोर्स का वैल्यू क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन भी होता है फोर्स जो है, तो इसके जगह पर हम मास इंटू एक्सेलरेशन लिख सकते हैं। अब ये जो एक्सेलरेशन है वो वेलोसिटी अपॉन टाइम के बराबर आता है, तो एक्सेलरेशन के जगह पर हम वेलोसिटी अपॉन टाइम लिख सकते हैं। अब यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन है तो टाइम सबके डिवाइड में आ जाएगा, ऐसा आता है, प्लस माइनस होता तो ऐसा नहीं होता। अब यहाँ पर जो है ऊपर भी मास है नीचे भी मास है तो हो जाएगा कैंसिल, मास वाला टर्म हम यहाँ पर नहीं लिखेंगे, तो क्या बचेगा, ऊपर टाइम बचेगा। जो थर्ड पे प्रेजेंट है उसको हम फर्स्ट पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो टाइम और डिवाइड में लेंथ इंटू वेलोसिटी बचेगा, और वेलोसिटी हमें पता है डिस्टेंस अपॉन टाइम के बराबर है, और टाइम जो है थर्ड पे प्रेजेंट है डिवीजन में, फर्स्ट सेकंड थर्ड पे, ठीक है, तो उसको हम फर्स्ट पे लिख सकते हैं। तो म्यू अपॉन टी जो है वो टी के स्क्वायर टाइम के स्क्वायर के बराबर आएगा।
इस टाइम को हम ऊपर फर्स्ट पे लिख सकते हैं, एक टाइम पहले से है तो टी का स्क्वायर आएगा और यहाँ पर लेंथ इनटू डिस्टेंस रहेगा, ठीक है। वेलोसिटी की जगह पर हमने उसका वैल्यू यूज किया है तो डिस्टेंस रहेगा जो कि एक लेंथ है, तो लेंथ का स्क्वायर होगा। अब लेंथ का स्क्वायर जो है वो डिस्टेंस ही होता है, तो यहाँ पर डिस्टेंस का स्क्वायर अपॉन टाइम का स्क्वायर आएगा, यानी कि डिस्टेंस अपॉन टाइम का whole square, distance upon time velocity है तो वेलोसिटी का स्क्वायर, लेंथ एक डिस्टेंस ही है, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, del square y upon del x square जो है वो बराबर आएगा one upon v square. Mu upon T के जगह पर जो वैल्यू हमें मिला है उसको हमने पुट किया है और यही इक्वेशन जो है आज का हमारा टॉपिक है, आज का हमारे टॉपिक का सोल्यूशन है one dimensional equation of wave motion. जब वेव मूव करती है एक dimension में, यहाँ पर वाई एक्सिस में मूव हो रहा है तो इक्वेशन कुछ ऐसा हमें मिलता है। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो y है वो x के साथ भी डिफ्रेंशिएट हो रहा है, t के साथ भी डिफ्रेंशिएट हो रहा है, तो इससे हमें ये पता चलता है कि जो y है वो फंक्शन है x और t दोनों का। तो एक ऐसा फंक्शन होगा जिसमें x और t दोनों है, तो x माइनस वी टी एक ऐसा फंक्शन है हम सपोज करते हैं। एंड अगर हम इस वैल्यू को जब ऊपर पुट करेंगे और दोनों साइड, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल आ जाए, तो ये जो फंक्शन है, ये जो y है वो इसका सोल्यूशन है, ठीक है। एंड अगर इक्वल ना आए तो y जो है वो सोल्यूशन नहीं है। नाउ y को सबसे पहले हम with respect to x differentiate कर रहे हैं क्योंकि उसको हमें ऊपर पुट करना है, ठीक है। Del square y upon del x square का वैल्यू हमें चाहिए, इसलिए y को हम with respect to x differentiate करेंगे। तो सबसे पहले तो फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन होगा जिसको हम f डैश करके लिख सकते हैं, फिर उसके बाद ब्रैकेट के अंदर जो टर्म है उसका डिफ्रेंसिएशन होगा, x का डिफ्रेंसिएशन वन है, वेलोसिटी और टाइम कांस्टेंट है विद रिस्पेक्ट टू x तो जीरो आएगा, ठीक है। तो वन माइनस जीरो वन ही आएगा, तो इसका आंसर होगा f differentiation x minus v t। फिर उसके बाद ये जो आंसर हमें मिला है उसका फिर एक बार डिफ्रेंसिएशन करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो हमें डबल डिफ्रेंसिएशन मिल जाएगा। तो एफ का डबल डिफ्रेंसिएशन होगा, एफ डबल डैश करके हम रिप्रेजेंट करेंगे, और एक्स माइनस वी टी का डिफ्रेंसिएशन वन होता है उसको हम नहीं लिखेंगे। अब वाई को हम with respect to time differentiate कर रहे हैं, तो सबसे पहले फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन होगा एफ डैश, फिर ब्रैकेट वाला टर्म आएगा, एक्स का डिफ्रेंसिएशन जीरो होगा, वी जो है कांस्टेंट है नेगेटिव ऑफ we उसको हम बाहर निकालेंगे, t का differentiation with respect to t one होगा यानी कि नेगेटिव ऑफ we आएगा। अब ये जो आंसर हमें मिला है उसको हम फिर से एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to time. Negative v constant है उसको हम बाहर लिखेंगे, f का डबल डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो f डबल डैश आएगा, फिर ब्रैकेट वाले टर्म को लिखना है, फिर उसके बाद ब्रैकेट के अंदर जो टर्म है उसका डिफ्रेंसिएशन करना है। X का जीरो आएगा, माइनस वी टी का डिफ्रेंसिएशन माइनस वी आएगा, ठीक है, v कांस्टेंट है। अब negative v into negative v जो है वी स्क्वायर बन जाएगा, नेगेटिव इंटू नेगेटिव प्लस होता है, तो ये हमें आंसर मिलता है। अब ये जो दो वैल्यूज हमें मिला है उसको हम ऊपर पुट करेंगे एंड जब हम ऊपर पुट करेंगे तो हमें कुछ ऐसा मिलेगा ऊपर इक्वेशन में, ठीक है। यहाँ पर del square y upon del t square का वैल्यू हमें पुट करना है। We square और v square cancel, left hand side और राइट हैंड साइड इक्वल है, तो ये जो फंक्शन है x माइनस वी टी वाला वो जो है इसका सोल्यूशन है। इक्वल नहीं होता तो सोल्यूशन नहीं होता। सिमिलरली ये जो फंक्शन है हमारा x प्लस वी टी वो भी इसका सोल्यूशन है, ठीक है। यहाँ पर ये रिलेशन होल्ड करता है ये वाला फंक्शन भी, और इन दोनों का सम, ये जो ऊपर दो फंक्शन है उनका प्लस जो है वो भी इसका सोल्यूशन है। इसे हम कंप्लीट सोल्यूशन कहते हैं और इन इक्वेशन को हम d'Alembert solution भी कहते हैं क्योंकि उन्होंने दिया था। तो वही जो है बुक में भी दिया है, the wave equation in one dimension. Consider a uniform string A B of linear density mu, mass upon length, stretch between two points with a tension T. हम मानेंगे कि हमारे पास एक स्ट्रिंग है जिसका लीनियर डेंसिटी है म्यू, स्ट्रिंग हमारा ए बी है, ठीक है, और उसको हमने दो पॉइंट्स के बीच में स्ट्रेच किया tension T का यूज करके। यहाँ पर दिया है tension T का डायरेक्शन, तो दो पॉइंट्स के बीच में पी और क्यू के बीच में हमने उसे स्ट्रेच किया। When the string is plucked at the center and then left, जब स्ट्रिंग को हमने बीच में से खींचा और छोड़ा, it starts vibrating up and down, तो वो जो है अपने ओरिजिनल पोजीशन पे गया और वाइब्रेट करना शुरू किया अप एंड डाउन। और ये जो रिस्टोरिंग फोर्स है जिसने उसको अपने ओरिजिनल पोजीशन पर लाया, किसी भी एलिमेंट का, इस रिंग के किसी भी हिस्से का, वो जो है tension T का कंपोनेंट है। ये जो tension हमने अप्लाई किया उसका हिस्सा है, तो ये साइन वाला हिस्सा हो सकता है या कोस वाला हिस्सा हो सकता है। अब अप एंड डाउन मूव कर रहा है तो साइन वाला हिस्सा होगा, वो वाला हिस्सा होगा जो कि 90 डिग्री एंगल बना रहा है स्ट्रिंग के लेंथ के साथ। और हम सपोज करेंगे कि जो ग्रेडियंट है इस कर्व का, इस कर्व में जो चेंज आ रहा है ढलान में, वो जो है बहुत ही कम है, बहुत ही कम है उसके डिस्प्लेस पोजीशन में, इसलिए इसके कम होने की वजह से जो tension T है वो हर जगह पर सेम होगी, कांस्टेंट होगी इस स्ट्रिंग के, ठीक है, क्योंकि चेंज ही नहीं है। The magnitude of force acting on any element of the string, जो फोर्स इस स्ट्रिंग के किसी भी एलिमेंट पे एक्ट करेगा वो जो है proportional होगा displacement of the element, इस एलिमेंट के डिस्प्लेसमेंट से, कितना वो डिस्प्लेस हुआ है, इसलिए ये सिंपल हार्मोनिक मोशन दिखा रहा है। ना हम कंसिडर करेंगे एक एलिमेंट पी क्यू को और इस स्ट्रिंग को हम ऊपर की तरफ खींचेंगे, इस एलिमेंट का लेंथ होगा ds। अब जो कोऑर्डिनेट्स है P का वो होगा एक्स वाई, Q का कोऑर्डिनेट्स होगा x प्लस डी एक्स और y प्लस dy। अब ये जो tension T वाला फोर्स एलिमेंट PQ पे अप्लाई हो रहा है, ठीक है, वो एंगल थीटा बनाता है एक्स एक्सिस के साथ पॉइंट P पर, angle theta plus d theta बनाता है एक्स एक्सिस के साथ पॉइंट Q पर, और ये हम फिगर में क्लियरली देख सकते हैं। अब ये जो एलिमेंट PQ है उसका लेंथ है ds, तो हम लिखेंगे ds। और ये जो ds है वो हाइपोटेनियस के बराबर आता है, तो हाइपोटेनियस जो है वो अंडर रूट ऑफ बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर के बराबर आता है। और ये वाला टर्म कैसे आता है मैंने आपको कहा ना, अगर एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेशन बहुत ही कम हो तो dy जो है वो नेग्लिजिबल होगा, तो जो लेंथ है एलिमेंट PQ का ds जो है वो dx के बराबर आएगा। यहाँ पर dy के जगह पर जीरो पुट करेंगे तो ये पूरा term zero, one plus zero one, one का under root one, one into d x d x, तो ds जो है वो dx के बराबर आएगा। यहाँ पर भी हम पुट कर सकते हैं, यहाँ पर बहुत आसानी से मिलेगा हमें। फिर उसके बाद एलिमेंट PQ का मास हम निकालेंगे जो कि linear density into ds के बराबर होगा, क्योंकि linear density mass upon length होता है, लेंथ ds है तो मास जो है वो लीनियर डेंसिटी इंटू ds के बराबर आएगा। और हमें पता है कि जो ds है वो dx के बराबर आता है। The force acting on end P is, जो एंड P पे फोर्स एक्ट हो रहा है वो है हमारे ये दो फोर्सेस T sin theta और T cos theta वाले। FP पे जो फोर्स है उसको हमें प्लस करके लिखना है यहाँ पर, और FQ पे जो फोर्स है उसको भी प्लस करके लिखना है, साथ में डायरेक्शन में लिखना है। टोटल फोर्स जो है PQ पे ये दोनों फोर्स अप्लाई हो रहा है तो यही फोर्स आएंगे, यही जो कंपोनेंट वाले चार फोर्सेस है ना उसी का सम होगा जो कि ऊपर हमने निकाला था, उसी को हम यहाँ पर लिखेंगे। यहाँ पर आई केप दोनों में प्रेजेंट है तो उसको कॉमन निकाला है, जे केप को भी कॉमन निकाला है। आई केप के आगे जो फोर्स है वो एक्स एक्सिस वाला फोर्स होगा, जे केप के आगे जो फोर्स है वो वाई एक्सिस वाला फोर्स होगा, क्योंकि जे केप वाई एक्सिस वाले डायरेक्शन को बताता है। तो ये दो फोर्सेस होंगे परपेंडिकुलर वाले फोर्स। तो वाई एक्सिस वाला फोर्स हमें कंसिडर करना है क्योंकि यहाँ पर वर्टिकल ऑसिलेशन हो रहा है, वर्टिकल ऑसिलेशन वाई एक्सिस में होता है, तो एफ वाई को हम लिखेंगे। Newton second law of motion के मुताबिक जो फोर्स है वो मास इंटू एक्सेलरेशन के बराबर आता है, ठीक है। मास का वैल्यू हमने ऊपर निकाला था उसको पुट करेंगे। एक्सेलरेशन जो है डबल डिफरेंशिएशन ऑफ displacement होगा, वाई में डिस्प्लेस हो रहा है, वर्टिकल ऑसिलेशन हो रहा है तो y हम लिखेंगे, ठीक है। इन दोनों वैल्यूज को हम पुट करेंगे, फोर्स के जगह पर ये वाला वैल्यू पुट करेंगे, y axis में ऑसिलेशन हो रहा है। एंड जब एंगल बहुत ही छोटा होता है तब साइन थीटा और टेन थीटा इक्वल आता है, तो साइन थीटा के जगह पर हम टेन थीटा लिखेंगे और टेन थीटा जो है वो स्लोप के बराबर होता है, d y upon d x के बराबर होता है। थीटा प्लस डी थीटा किस पोजीशन पर प्रेजेंट है उसको हमने सबस्क्रिप्ट में लिखना है और थीटा किस पोजीशन पे प्रेजेंट है उसको भी सबस्क्रिप्ट में लिखना है। इन दोनों वैल्यूज को ऊपर हम पुट करेंगे और ये जो dy upon D x है वो चेंज भी बता रहा है, gradient भी बता रहा है, तो ये दोनों का माइनस जो है वो हमें चेंज बताएगा, इसके वैल्यू में कोई चेंज होगी dy upon D x के वो बताएगा, जिसको हम d करके लिख सकते हैं। dy upon D x आगे d लिखेंगे तो change in dy upon D x है। फिर उसके बाद dx के साथ डिवाइड और मल्टीप्लाई दोनों करना है, दोनों हो जाएगा कैंसिल, ऐसा हम कर सकते हैं। फिर इंटू करेंगे तो del square y upon del x square आएगा, t का साइड चेंज करेंगे तो म्यू अपॉन टी होगा। हमें पता है म्यू जो है मास अपॉन लेंथ होता है, टी एक फोर्स है, फोर्स जो है मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, एक्सेलरेशन जो है वो डिस्टेंस अपॉन टाइम का स्क्वायर होता है। मास और मास हो जाएगा कैंसिल, ये जो टाइम का स्क्वायर है वो थर्ड पोजीशन पर है डिवाइड में, तो उसको हम फर्स्ट में लिख सकते हैं, तो टाइम का स्क्वायर आएगा। लेंथ इंटू डिस्टेंस यानी कि डिस्टेंस, दोनों ही डिस्टेंस है, डिस्टेंस का स्क्वायर आएगा। टाइम का स्क्वायर अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर जो है वन अपॉन वेलोसिटी के स्क्वायर के बराबर आता है, तो उसको हमें लिखना है। म्यू अपॉन टी के जगह पर वन अपॉन वेलोसिटी का स्क्वायर लिखना है और ये है हमारा इक्वेशन नंबर फर्स्ट। उसी को हम कहते हैं one dimensional equation of wave motion. ठीक है, वेव ऐसे ही जैसे हमने स्ट्रिंग को ऊपर खींचा वैसे चलता है ना, तो ये दिखा रहा है one dimensional equation. Now अगर हमें इस इक्वेशन का y का वैल्यू निकालना है तो कैसे मिलेगा? जो भी y का वैल्यू हमें मिलता है उसको अगर हम यहाँ पर पुट करेंगे एंड ये इक्वेशन होल्ड होगा, ट्रू होगा, तो वही y इसका सोल्यूशन होगा। ठीक है, तो y यहाँ पर विद रिस्पेक्ट टू x और t दोनों डिफ्रेंशिएट हुआ है, तो x t दोनों का फंक्शन होना चाहिए, तो हमने कंसिडर किया x माइनस वी टी को, तो उसको हमने डबल डिफ्रेंशिएट किया विद रिस्पेक्ट टू x और विद रिस्पेक्ट टू t, ऊपर वैल्यू पुट किया तो दोनों इक्वल आया, यानी कि ये इसका सोल्यूशन है। और उसी तरीके से हमने फंक्शन को कंसिडर किया x प्लस वी टी, तभी भी इक्वल आया वैल्यू, तो ये भी सोल्यूशन है। और उसी तरीके से ये भी सोल्यूशन है, इन दोनों का सम जिसको हम कंप्लीट सोल्यूशन कहते हैं। और ये सारे सोल्यूशन D' Alembert ने दिया होगा, इसलिए इसका नाम है D' Alembert solution.